तो एक बार फिर से ही आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Lightdetail में, जहां पे आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ben 10 यूनिवर्स और marvel यूनिवर्स के कैरेक्टर्स की वर्सेस बैटल के बारे में। यहां पे हमने Ben 10 के यूनिवर्स से कुछ कैरेक्टर्स को इंक्लूड किया है और marvel यूनिवर्स से कुछ कैरेक्टर्स को इंक्लूड किया है, जिनकी आपस में हम बैटल कराने वाले हैं और देखने वाले कि यहाँ पे कौन से यूनिवर्स की टीम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। मैं पहले आपको बता देता हूँ कि Ben 10 यूनिवर्स से किन कैरेक्टर को मैंने पिक किया है। तो यहाँ पे fast track, wrath and four arms. और marvel यूनिवर्स के कैरेक्टर्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पे एक्समैन यूनिवर्स से वुल्वरीन, अवेंजर्स की टीम से हल्क और अवेंजर की ही टीम से क्विक सिल्वर, जो कि हमें एज ऑफ अल्ट्रॉन में भी देखने को मिला था। अभी करेक्टर आपस में काफी ज्यादा सिमिलर भी है और इनकी वर्सेस बैटल काफी ज्यादा यूनिक होगी। तो अगर आप लोग भी ये जानना चाहते हो कि इनमें से कौन ज्यादा पावरफुल है और कौन सी टीम यहाँ पे विनर बनेगी, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए जल्दी से आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहली वर्सेस बैटल के बारे में बात करते हैं और ये है fast track versus quick silver के बीच। तो फास्ट ट्रैक हमें first time Ben 10 ultimate aliens में देखने को मिला था। ये Ben 10 के एक एलियन से इंस्पायर था जिसका नेम था एक्सेलरेट। अब इसके पास भी एक्सेलरेट की तरह स्पीड की पावर थी। ये अपनी स्पीड का यूज करके अपने ओपोनेंट्स के साथ बैटल करता था और इसकी स्पीड की वजह से इसका हैंड टू हैंड कॉम्बैट का एक्सपीरियंस काफी ज्यादा बढ़ चुका था। वहीं पे बात करें क्विक सिल्वर के बारे में तो क्विक सिल्वर के पास भी गाइस स्पीड की पावर है और इसका हैंड टू हैंड कॉम्बैट का एक्सपीरियंस भी काफी ज्यादा है, क्योंकि इसके ओपोनेंट के साथ जब ये बैटल करता है उस टाइम पे इसका जो ओपोनेंट है वो इसको देख भी नहीं पाता और क्विक सिल्वर जो है अपनी बैटल को जल्द ही जीत जाता है। अब इन दोनों के पास लगभग सेम पावर है, लेकिन अगर बात कर ली जाए इनकी स्पीड के बेसिस पे तो फास्ट ट्रैक के मुकाबले क्विक सिल्वर जो है ज्यादा फास्ट ट्रेवल कर सकता है, यानी कि उसकी स्पीड ज्यादा है। अगर इनकी स्पीड के बेसिस पे हम कंपैरिजन करें तो यहाँ पे क्विक सिल्वर इजिली जो है फास्ट ट्रैक को डिफीट कर सकता है अपनी स्पीड का यूज करके, क्योंकि हमें देखने को मिला है कि जब फास्ट ट्रैक दौड़ना स्टार्ट करता है तो उसको इजिली कोई ना कोई देख सकता है, जबकि क्विक सिल्वर जब दौड़ना स्टार्ट करता है उस टाइम पे इसका जो ओपोनेंट है वो इसको देख भी नहीं पाता। तो यहाँ पे इन दोनों कैरेक्टर में ये जो वर्सेस बैटल का पॉइंट है वो मिलेगा क्विक सिल्वर की टीम को, यानी कि marvel की टीम को। बात करते हैं सेकंड वर्सेस बैटल के बारे में, जो कि है वुल्वरीन वर्सेस रैथ के बीच। अब इन दोनों की पावर काफी ज्यादा सिमिलर है। बात कर ली जाए रैथ के बारे में तो रैथ की फर्स्ट अपीयरेंस हमें गाइस Ben 10 एलियन फोर्स में देखने को मिली थी, जहां पे ग्लिच की वजह से ओमनिट्रिक्स ने रैथ का डीएनए अनलॉक कर दिया था। अब इसकी पावर्स की बात करें तो इसके पास काफी स्ट्रेंथ है, इसकी ड्यूरेबिलिटी लेवल भी काफी ज्यादा है और इसको मिक्स मार्शल आर्ट आते हैं। बैटल के दौरान अपने मिक्स मार्शल आर्ट का काफी ज्यादा ये यूज करता है। और इसकी सबसे मेन पावर की बात करें तो इसके पास अपने क्लोज है जिनका साइज भी बढ़ जाता है और ये किसी भी मेटल या चट्टान तक को चीर सकते हैं। बात कर ली जाए वुल्वरीन के बारे में तो वुल्वरीन के पास भी क्लोज की पावर है और ये इजिली किसी भी मेटल या चट्टान तक को चीर सकता है। और हमें देखने को मिला है कि वुल्वरीन के पास तो अपना एक हीलिंग फैक्टर भी है, जिस वजह से अगर वुल्वरीन की पूरी बॉडी को डिस्ट्रॉय भी कर दिया जाए, उसके बाद भी वुल्वरीन जो है दोबारा से हील कर जाता है और इसकी बॉडी को डिस्ट्रॉय करना लगभग नामुमकिन है। तो अगर इन दोनों करेक्टर की पावर्स के बेसिस पे देखें कि इन दोनों करेक्टर में कौन ज़्यादा पावरफुल है और आपस में बैटल हो जाए तो विनर कौन होगा? तो इनकी पावर्स के बेसिस पे मुझे लगता है कि इस वर्सेस बैटल में रैथ को जो है वुल्वरीन डिफीट कर सकता है। हालाँकि वर्सेस बैटल जब स्टार्ट होगी, उस टाइम पे गाइस रैथ जो है काफ़ी ज़्यादा हैविली अटैक कर सकता है वुल्वरीन की बॉडी पे, क्योंकि वुल्वरीन के मुकाबले रैथ काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। लेकिन एक टाइम के बाद रैथ जो है बैटल में थक जाएगा और उसके बाद वुल्वरीन जो है इजिली रैथ को डिफीट कर सकता है, क्योंकि हमें पता है कि अगर रैथ वुल्वरीन की पूरी बॉडी को डिस्ट्रॉय भी कर दे, उसके बाद भी वुल्वरीन जो है दोबारा से हील हो जाएगा। और एंड में बैटल का जो रिज़ल्ट है वो यही निकलेगा कि वुल्वरीन जो है रैथ को डिफीट कर सकता है, क्योंकि रैथ के पास किसी भी तरह का कोई भी हीलिंग फैक्टर नहीं है। तो ये वाला पॉइंट भी मिलेगा Team Marvel को। अब बात करते हैं आज की हमारी फाइनल बैटल के बारे में, जो कि Four Arms versus Incredible Hulk के बीच। इनक्रेडिबल हल्क फ़र्स्ट टाइम हमें गाइस marvel यूनिवर्स की कॉमिक्स में देखने को मिला था और अभी के टाइम पे हमें ये एमसीयू में भी देखने को मिला है। अब इसकी पावर्स की बात कर ली जाए तो इनक्रेडिबल हल्क के पास इनक्रेडिबल स्ट्रेंथ है, इसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है और इसके स्टेमिना की कोई भी लिमिट नहीं है, एक बैटल को काफ़ी लंबे टाइम तक कंटिन्यू कर सकता है। इसकी जो पावर है वो इसके एंग्री मूड पे डिपेंड करती है। अगर हल्क ज़्यादा एंग्री होगा तो इसकी पावर लेवल भी उतनी ज़्यादा बढ़ती रहेगी। और हल्क के पास वुल्वरीन की तरह अपना एक हीलिंग फैक्टर है, जिस वजह से इसकी बॉडी को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए तो दोबारा से हील हो जाती है। बात कर ली जाए फोर आर्म्स की पावर के बारे में तो फोर आर्म्स के पास अपने चार हाथ है, जिनका ये बैटल के दौरान काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता है। इसके पास अपनी स्ट्रेंथ लेवल काफ़ी ज़्यादा है और इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। अपने स्टेमिना की वजह से ये एक बैटल को काफ़ी लंबे टाइम तक कंटिन्यू कर सकता है और ये अपने चारों हाथों का यूज़ करके सोनिक क्लैप की पावर का भी यूज़ कर सकता है। अब इन दोनों की पावर्स के बारे में बात करने के बाद देखें कि इन दोनों करेक्टर में कौन ज़्यादा पावरफुल है। तो देखो गाइस, स्पीड के मामले में फोर आर्म्स जो है हल्क से काफ़ी ज़्यादा आगे है और उसकी स्ट्रेंथ भी हल्क के बराबर है। लेकिन हम लोग ये बात जानते हैं कि इनक्रेडिबल हल्क की जो पावर लेवल है वो बैटल के दौरान बढ़ती ही रहती है। तो अगर फोर आर्म्स के साथ इनक्रेडिबल हल्क की बैटल होती है तो फोर आर्म्स जो है हल्क को काफ़ी अच्छी टक्कर दे सकता है। लेकिन एक टाइम लिमिट के बाद हल्क का जो पावर लेवल है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि फोर आर्म्स जो इसके सामने नहीं टिक पाएगा। अब सारी वर्सेस बैटल कराने के बाद अगर पॉइंट्स की टोटल गिनती के बारे में बात करें तो यहाँ पे गाइस बेंटन की टीम के पास है ज़ीरो पॉइंट, वहीं पे marvel यूनिवर्स की टीम के पास है तीन पॉइंट। अब बेंटन की टीम के लिए काफ़ी बुरी वाली हार है, लेकिन गाइस आप लोगों को पता है कि marvel की जो टीम है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अगर आपको लगता है कि मैंने इन करेक्टर को यहाँ पे चूज़ करके गलती कर दी तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि मैं किन करेक्टर्स के बीच वर्सेस बैटल कराऊं। आप मुझे अपने करेक्टर्स चूज़ करके बताओ कि इन करेक्टर के बीच वर्सेस बैटल करानी है और मैं आपके किए गए कमेंट को भी वीडियो में मेंशन करूँगा। तो जल्दी से अपना जो टॉपिक है वो नीचे कमेंट करके मुझे बता देना। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए गाइज़ मैं मिलूँगा आपसे हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफ़ी ज़्यादा औसम एक बार चेकआउट कर लेना।